कि जो लोग सादगी को मेरी बेवकूफी समझते हैं इस्टार्ट करने तो सबसे पहले तो मैं शफिक भाई का शुक्रिया दा करना चाहूँगा और सर्ताज भाई का बहुत बहुत शुक्रिया आपने मुझे इस काबिल समझार आपके इस पे मुझे बुलाया तो एक शेर्शे आगास करता हूँ लहजा ऐसा के सामना हो आग से यार बात तो करा कर ठंडे दिमाग से और देखिएगा के इतना करीब कहां कोई रिस्ता लगता है हर तालुक यहां कच्चा लगता है पुराने दोस्तो यार मिल लिया करो तुम मिलते हो ना तो मुझे अच्छा लगता है और भूल बैठा है मुझे मेरा दिल तोड़ने वाले कभी मुझसे भी तो पूछ मुझे कैसा लगता है हर एक तालुक मतलब परस्त है यहां मा तेरा प्यार है जो बस सचा लगता है समात क्यूं पस्त है पुकारों के सामने कब से देता रहा सदाएं दिवारों के सामने हर रोज नया मसला दर्पेस है यहां निकल आते हैं अश्क अखबारों के सामने शुक्रिया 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 उनकी हर फित्रत को हम बखूबी समखते हैं जो लोग सादगी को मेरी बेवकूफी समखते हैं मेरी कोई बात पर तवज्जो नहीं तेरी मेरी कोई बात पर तवज्जो नहीं तेरी तेरी हर एक बात को हम जरूरी समझते हैं शुक्रिया शुक्रिया भाई शुक्रिया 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 और बे सहारा सरों पर सफकत तो करे कोई ये आ जाएंगे रस्ते में नसीहत तो करे कोई हाथों में हैं मुबाइल देर तक के रत जगे इन नई नसलों की हिफाज़त तो करे कोई इसलिए उसका है चर्चे आम मेरे दोस्त उसकी आँखों से छलकता है कोई जाम मेरे दोस्त इसकूल के दिनों से उसे चाहता हुमें दिल की तक्ती पे लिखा है उसी का नाम मेरे दोस्त शुक्रिया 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 वो जैसा चाहें उसी तबदील में लग सकते हैं तरजुमा छोड़ के तफसील में लग सकते हैं और इतनी गहरी हैं उनकी वो रौसन आखें हम कवल बन के उसी जील में लग सकते हैं उसका मिलना जब मेरी दस्तरस में नहीं था तो मैं भी महबत की कश्मा कश्मे नहीं था एक सबजेक्ट और महबत का जुड़ गया एक सबजेक्ट और महबत का जुड़ गया जो ना कभी मेरे सिले बस में नहीं था लमहे खुशी के कोई बिताने नहीं आता वादा तो कोई अपना निभाने नहीं आता रूठे हुओं को हम तो मना लेते हैं लेकिन रूठे हुओं को हम तो मना लेते हैं लेकिन जो हम रूठते हैं तो कोई मनाने नहीं आता शुक्रिया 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 भाई